नमस्कार, मैं ashish rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। पहला समन जब अरविंद केजरीवाल को इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से मिलता है तो वो चुनावी प्रचार में होते हैं। हालांकि वो बात अलग है कि एक भी सीट नहीं मिली नहीं। झारखंड में जिस तरीके से हेमंत सोरेन के ऊपर जो सिकंजा कस रहा है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का, वो सिकंजा भी कहीं ना कहीं अपने आप में ये जता रही है कि हेमंत सोरेन की भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। लेकिन जब इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने पहली जब समन करी अरविंद केजरीवाल को, तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान के चुनावी दौरे में ये व्यस्त थे। हालांकि वोट की बात करूं तो जीरो बट्टे सन्नाटा। दूसरी जब इनके ऊपर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने जब इनको समन करा तो ये विपासना में चले गए, शांति मोड में चले गए, भैया हमें कोई टेंशन मत दीजिए, जीवन में बहुत ऐसे ही तनाव चल रहा है। अब तीसरा जब समन करी गई है तो पूरा तमाशा चल रहा है। अभी देखिए कि कल 3 तारीख यानी जनवरी को इनको बुलाया गया था। 3 जनवरी को आपको इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के सवालों के जवाब देने हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने उनको भी टाल दिया। अब यहां पर मैं ये बात नहीं कह रहा हूं, अरविंद केजरीवाल के तमाम जितने करीबी हैं, नेता हैं, ये कह रहे हैं कि आज किसी तरीके से किसी भी वक्त अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हो जाएगी। हालांकि जो खबरें आई वो ये देखिए जरा कि दिल्ली में केजरीवाल के घर को पुलिस ने चारों तरफ से बंद कर लिया है। उनके आवास पर जाने वाले सभी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इसका मतलब आप क्या समझते हैं? इसका मतलब यही समझा जा सकता है कि अरविंद केजरीवाल हाउस अरेस्ट हो चुके हैं, यानी सीआरपीएफ के जवान इनके घर के बाहर हैं, चौकन्ने हैं, मीडिया भरी हुई है और अंदर में इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। और अरविंद केजरीवाल इधर ट्विटर पे वीडियो भी डाल रहे हैं और ट्विटर पे वीडियो डाल करके ये क्या कह रहे हैं जरा सुनिएगा।
अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है। ऐसे फर्जी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है। किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो रहा, खुलेआम गुंडागर्दी चल रही है, किसी को भी पकड़ के जेल में डाल दो। अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है। मेरी सबसे बड़ी संपत्ति, मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी ईमानदारी है।
इनकी सबसे बड़ी ताकत ईमानदारी है, अरविंद केजरीवाल ये स्टेटमेंट दे रहे हैं। और अगर ये एक भ्रष्टाचारी ये बात कहे कि मेरी सबसे बड़ी ताकत ईमानदारी है, तो फिर सोचिए कि ये देश की जनता को समझते क्या है? और इसमें बीच में बीजेपी कहां से आ गई कि बीजेपी हमें टारगेट कर रही है? लेकिन उससे पहले जरा आप ये स्टेटमेंट देखिए दोस्तों कि आम आदमी पार्टी का ये दावा है कि केजरीवाल आज गिरफ्तार हो सकते हैं। मंत्री आतिशी बोल रही हैं कि ईडी की रेड पड़ रही है और जांच एजेंसी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को चौथी समन भेज सकते हैं। यह भी खबर आ रही है अंदर से, यह भी बड़ी खबर आई कि तीसरी समन पे जो जवाब नहीं दिया, अब चौथी समन भेजने की तैयारी हो रही है। लेकिन पहले देखिए आतिशी और सौरभ भारद्वाज क्या कहते हैं। आतिशी ट्वीट करती हैं कि news coming in that ED is going to raid Arvind Kejriwal residence tomorrow morning, arrest likely. मतलब कि अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो सकते हैं, यानी आज के विषय में आतिशी कहती हैं। सौरभ भारद्वाज कहते हैं कि सुनने में आ रहा है कल सुबह मुख्यमंत्री केजरीवाल जी के घर ईडी पहुंचकर उन्हें गिरफ्तार करने वाली है। कल सुबह यानी दोस्तों कल ट्वीट करी गई थी, आज की बात करी गई है। और देखिए आज अरविंद केजरीवाल पूरी तरीके से बौखला रहे हैं, ट्विटर पे वीडियो बना करके डाल रहे हैं। लेकिन जरा यह भी सवाल अपने आप में उठता है कि जब जांच एजेंसियां ने अरविंद केजरीवाल को तीसरा समन भेजा तो इस पे इन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी और कैसे नजरअंदाज किया, जरा आपको यह भी बताते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि अगर इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करती है तो पीएमएलए का मामला है, मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है, और पीएमएलए एक्ट के तहत आपको बता दूं कि जमानत मिलना बहुत ही मुश्किल है। और अगर गिरफ्तार कर लिया जाता है अरविंद केजरीवाल को तो तीन महीने तो आंख बंद कर लीजिए कि अरविंद केजरीवाल जेल से निकलने से रहे। लेकिन जैसा जो हालत अभी मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, सत्येंद्र जैन की है, अब उसी लाइन में अरविंद केजरीवाल भी खड़े होते हुए दिख रहे हैं। यह इतिहास में पहला ऐसा मामला है दोस्तों जिसका स्वास्थ्य मंत्री, जिसका शिक्षा मंत्री, जिसका सांसद और फिर उसके बाद एक मुख्यमंत्री, सारे लोग जेल के सलाखों के पीछे जाने वाले हैं। और यहां पर इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने साफ तौर पे कोर्ट में यह बात कही थी, अगर इसमें से किसी को भी जमानत दे दी जाती है तो ये सबूतों को टेम्पर करेंगे, गवाहों को भटकाएंगे, डराएंगे, तो इसलिए इन तमाम लोगों को जमानत नहीं देनी है। अब यहां पे इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने दोस्तों पूरी तरीके से विरोध किया। तमाम जितने भी इनके सांसद हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं या फिर उनके चेले चपाटी हैं, जो भी गिरफ्तार हैं, शिक्षा मंत्री हैं, उन तमाम लोगों की जमानत का विरोध हमेशा इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने जो है वो किया है। अब अरविंद केजरीवाल खुद के बचाव के लिए पांच पन्नों का जवाब आईओ को भेज रहे हैं। आईओ इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वो आईओ को सारे जो है वो इंफॉर्मेशन देती है, तो सीधा पांच पन्नों का जवाब आईओ को भेजा है अरविंद केजरीवाल ने कि मुझे समन मत कीजिए, मुझे गिरफ्तार मत कीजिए। लेकिन यहां पे देखिए साथी बनते हैं कांग्रेस के तमाम नेता, इंडी अलायंस कहते हैं कि आम आदमी पार्टी और हम कांग्रेस तमाम लोग अलग अलग नहीं है। तो ये बताएं जरा कि आज यही विषय में कांग्रेस के एक नेता ने क्या कहा कि ईडी के सामने क्यों पेश नहीं हो रहे हैं अरविंद केजरीवाल, अगर वो सही हैं तो पेश हो। मल्लिकार्जुन खड़गे हुए हैं, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, ये तमाम लोग इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट के सामने खड़ी हुई हैं, वो क्या तुर्रम खान हैं? ये कांग्रेस के नेता अरविंद केजरीवाल के लिए कहते हैं। अब जरा दोस्तों यहां पर ये इससे क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जब अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर जब सीआरपीएफ और दिल्ली पुलिस के जवान तैनात हैं, तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि कभी भी किसी भी वक्त तिहाड़ का दरवाजा खुल सकता है। अब यहां पे बड़ा मामला यह भी आता है जो आपको दिखाते हैं। अरविंद केजरीवाल का स्टेटमेंट देखिए। अरविंद केजरीवाल ने अपने पत्र में लिखा है और ईडी से सवाल पूछा है कि यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि मुझे किस हैसियत से बुलाया गया है। आपकी हैसियत क्या आपको पता नहीं है कि आपकी हैसियत क्या है? ये हमें बताने की जरूरत नहीं है, वो दिल्ली की जनता ने आपको बता दिया है। लेकिन जरा हर एक बात पे आप देखिए, अरविंद केजरीवाल पूछते हैं कि शराब घोटाला घोटाला हुआ है तो पैसा कहां गया? पैसा कहां गया ये आपको बता देते हैं। पंजाब के चुनाव में पैसा गया, दिल्ली के चुनाव में पैसा गया, गोवा के चुनाव में पैसा गया, शीश महल बना, न जाने और क्या क्या हुआ। ये पैसे कहां गए? ये तो बीजेपी ने पहले बहुत पहले इसका जवाब दे दिया अरविंद केजरीवाल जी, और आप अभी इसका जवाब मांग रहे हैं। लेकिन जरा ये भी देखिए कि आरोप क्या लगाते हैं अरविंद केजरीवाल। ईडी के समन पे कहते हैं अरविंद केजरीवाल की भाजपा मेरी गिरफ्तारी चाहती है ताकि लोकसभा चुनाव में प्रचार ना कर सके। देखिए अरविंद केजरीवाल पे एक मीम्स आया था, एक मीम्स बना था जिसमें यह कहा था कि अब तो अच्छा लगता है कि मैंने इंडी अलायंस जो है वो ज्वाइन कर लिया, क्योंकि पहले मैं अकेले हारता था तो बहुत ज्यादा बेइज्जती होती थी, अब हम साथ में हारेंगे। तमाम जितने भी इंडी अलायंस में विपक्ष के लोग हैं, इकट्ठे हैं, अगर साथ में हारेंगे आने वाला लोकसभा चुनाव तो बेइज्जती कम होगी। पहले मैं जाता था किसी चुनाव में, किसी राज्य में चुनाव लड़ता था विधानसभा का या लोकसभा का, तो अकेले हारता था तो बहुत बेइज्जती होती थी। पार्टी में भी बहुत सारे लोग जो है वो आ, हमारी मजाक उड़ाते थे, तो ये सब अच्छा नहीं लगता था। चलिए अच्छा है कि सारे लोग इकट्ठे हो गए, सारे लोगों की इकट्ठे बेइज्जती होगी और इकट्ठे में उतना पता नहीं चलता है। तो ये काफी ज्यादा वायरल हुई थी मेम्स। तो ये कहने का मतलब ये कि भाजपा को क्या मतलब है कि आप गिरफ्तार हो ना हो, वो तो अपना एक स्टैंड जारी करा उन्होंने कि ऐसा ऐसा हुआ है, ऐसा ऐसा घोटाला हुआ है। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो आप भी भाजपा के खिलाफ आप भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, आप भी आरोप लगाएं। अगर आपके पास सबूत है, फैक्ट्स हैं, तथ्य है। क्यों अरविंद केजरीवाल ने आज तक किसी भी भाजपा के सांसद हो या फिर नेता हो या फिर किसी के बारे में आज तक क्यों कोई कुछ भी उजागर नहीं किया? अगर आप देखिए कि अगर आप स्कूल में जाते हैं, अगर कोई विद्यार्थी आपको परेशान करता है तो ऑब्वियस सी बात है आप स्टैंड लेते हैं उसके खिलाफ, कुछ करते हैं। तो जब अरविंद केजरीवाल के खिलाफ इतने सारे सबूत भाजपा दे रही है तो आप भी तो दे सकते हैं, लेकिन आपके पास तो कुछ है ही नहीं। अब जरा देखिए यहां पे कि अरविंद केजरीवाल ने खुद का बचाव करते हुए यह कहा कि मुझे परेशान करने के लिए यह सम्मन जारी किए जाते हैं। नोटिस से यह स्पष्ट नहीं हो रहा है कि मुझे एक गवाह के रूप में बुलाया जा रहा है या संदिग्ध के रूप में बुलाया जा रहा है। यह बात क्लियर कर दूं कि आपको एक संदिग्ध के रूप में बुलाया जा रहा है। गवाह अगर आप बाद में बन जाते हैं तो फिर आपको ही राहत मिलेगा, सरकारी गवाह बन जाते हैं तो, और नहीं तो फिर तो अच्छे से खातिरदारी होगी, जिस तरीके से संजय सिंह का अभी तिहाड़ में खातिरदारी हो रहा। लेकिन जरा यह भी देखिए कि बार-बार बीजेपी के ऊपर आरोप लगाना कि बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है, ये कितने हद तक सही है दोस्तों, ये जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपनी विचार जरूर व्यक्त करें और ऐसे ही latest update पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव।